Very blessed evening. Praise the Lord. जय मसीह की। प्रभु के मधुर मीठे नाम में आप सबको जय मसीह की। प्रभु की इस मधुर आत्मिक संगति में एक बार फिर से हम प्रभु के दया से, प्रभु की कृपा से, प्रभु के जीवित वचन को, जो हमारी आज की रोटी है, प्राप्त करते हैं। प्रभु की बड़ी इच्छा से, प्रभु के बड़े प्रेम और अनुग्रह और दया से। तो आइए आज हम एक नया बल प्राप्त करें, उकाब के समान उड़ने के लिए, दौड़ने के लिए और श्रमित ना होने के लिए, चलने के लिए और थकित ना होने के लिए। Hallelujah, thank you Lord Jesus. यशायाह 40 और उसकी 31 वर्स के निमित्त आज प्रभु आपको नया बल देंगे। जब आप थकित होते हैं, जब आप श्रमित होते हैं, तो कहाँ हमको आना चाहिए, ये सोचने का विषय है। हमें प्रभु के निकट आना चाहिए, अपने परम पिता परमेश्वर से मांगे। हम मनुष्य से क्या मांगे? मनुष्य हमारी तरह है। आज हर इंसान, हम देखते हैं, आप संसार में अपनी निगाह करेंगे, विश्व भर में हर मनुष्य परेशान है। कोई बिजनेसमैन है तो वो बिजनेस करते करते परेशान है, दुखी है। कोई अनएम्प्लॉयड है, वो अपने अनएम्प्लॉयमेंट से परेशान है। कोई रोजी रोजगार में है, वो अपने सर्विस से, नौकरी से पर, में परेशान है। कोई बिना नौकरी के है तो वो अपने बिना नौकरी में परेशान है। कोई बच्चे वाले हैं, संतान वाले, परिवार वाले हैं, वो परिवारों में संतानों के साथ जूझ रहे हैं, परेशान हैं, अशांत हैं, दुखी हैं। जो निसंतान है या अभी वेट कर रहे हैं शादी का, वो अपने उस जीवन से परेशान है, निसंतान होने से परेशान है, बिना शादी के परेशान है। हर मनुष्य परेशान है। तो समझने वाली बात यह है कि जो चीज़ हमारे पास नहीं है, हम उसको पाने के लिए परेशान हैं। लेकिन हम देखें जिनके पास वो चीज़ें हैं वो भी परेशान हैं। यदि आज हमारे पास पैसा नहीं है तो जिनके पास पैसा है क्या वो सुखी हैं? वो भी परेशान हैं। Yes my dear brothers and sister, Agra Masih Mandli पे आप सबका स्वागत। आइए हम आज के संदेश को, प्रभु के जीवित सामर्थी वचन को आज ग्रहण करेंगे। प्रभु हमें शांति देंगे, प्रभु हमें तसल्ली देंगे, प्रभु हमें अपना प्रेम देंगे और अपनी समझ देंगे कि हम हर परिस्थिति में प्रभु के उस आनंद को प्राप्त करें। Praise the Lord brother, thank you brother, praise the Lord. Brother Anupam David और सिस्टर शबनम डेविड की इस अथक प्रयास से हम सब मिल पाते हैं समय समय पर Agra Masih Mandli पेज पर। इसके लिए प्रभु को धन्यवाद देते हैं कि प्रभु की एक रिवील्ड विल को जो प्रभु ने आपकी और मेरे लिए रखी है, उसको हम भिन्न भिन्न माध्यम से अपने जीवन में उसकी आवाज़ को सुनने के लिए जब तैयार होते हैं तो निश्चित मानिए प्रभु अपने आप को आपसे नहीं छुपाएँगे। वो आपको अपनी वाणी अवश्य सुनाएँगे, वो अपनी तसल्ली अवश्य देंगे। और आज का बहुत ही सामर्थी वचन है आपके और मेरे लिए, हमें एक नया बल प्रदान करने के लिए। जब हम संसार में अपने जीवन की परिस्थितियों में जूझते जूझते थक जाते हैं, श्रमित हो जाते हैं, तो प्रभु कहते हैं कि मेरी बाट जो हो, किसी विशेष परिस्थिति को प्राप्त करने के लिए, किसी संसारिक टास्क को प्राप्त करने के लिए श्रमित और थकित होगे तो अशांति मिलेगी, क्योंकि जिनके पास वो है वो भी अशांत हैं। जिनके पास पैसा है वो पैसे में परेशान हैं, अशांत हैं। जो निर्बल हैं वो अपनी निर्बलता में परेशान हैं। जो बहुत ताकतवर हैं, जो सफल हैं बहुत ज़्यादा, वो अपने आप में परेशान हैं। हम संसार में देखते हैं, न्यूज़ देखिए आप, विश्व भर में क्या होता है, यही होता है। किसी के पास पैसा है, पावर है, नेम है, फेम है, सब कुछ है, तो उस, उसके उतने ही ज़्यादा चैलेंजेस उसको घेरे हैं। वो सांस नहीं ले सकता आज़ादी की, वो स्वतंत्रता से वो आनंद प्राप्त नहीं कर सकता। तो वो किसके लिए है सब? वो फिर भी आनंद में नहीं है। जिसके पास कुछ नहीं है, जो आइडेंटिटी क्राइसिस में जी रहा है, जो वैल्यूज़ नहीं है, जिसके पास इन्फ्लुएंस नहीं है, पावर नहीं है, औहदा नहीं है, वो अपने उस परिस्थिति से परेशान है। जिनके पास जॉब्स नहीं है, वो अपनी जॉब्स ना होने की वजह से सोचते हैं बस जॉब मिल जाए, एक मेरा बिजनेस चल जाए, मुझे अगले साल ये मेरा टास्क पूरा हो जाए, मेरा ये प्रोजेक्ट पूरा हो जाए। अगर अगर अगर, if if if, we are putting so many ifs in our life, to make us unhealthy, restless, peaceless, and we start getting away from the voice of the God in this gesture. और यही वो कारण है कि जब हम अपने पिता से धीरे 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 दूर होते चले जाते हैं, जिस शांति के स्रोते की तरफ हमें भागना चाहिए, जिस शांति के स्रोत की तरफ हमें भागना चाहिए, हम उससे इन विचारों के द्वारा और दूर और दूर होते जाते हैं। तो प्रियो, आज का जो वचन है वो इन्हीं बातों के लिए आपसे बात करेगा, मुझसे बात करेगा। और प्रभु की पवित्र आत्मा परमेश्वर का स्वागत करते हैं। पिता, आज के इस सुंदर वचन से अपने बच्चों को आप तृप्त करें। आज की इस रोटी से, जीवित वचन की रोटी से प्रभु अपने बच्चों के हृदय की हर एक भूख को तृप्त करें, हर एक प्यास को तृप्त करें। प्रभु परिवारों को आशीषित करें, अपनी शांति से, अपने आनंद से भरें। प्रभु परमेश्वर, पवित्र आत्मा परमेश्वर, आपका स्वागत करते हैं प्रभु आज के इस लाइव सेशन में Agra Masih Mandli इस फेसबुक पेज के द्वारा से प्रभु जो भी आपके इस संदेश को प्राप्त करें पिता, वो आपकी शांति को पाएं, आपके जीवन के जल को पाएं, जीवन की रोटी को पाएं प्रभु। वो तमाम बातें, वो तमाम बोझ आज वो बच्चे आपके चरणों में रख दें कि हे सब थके बोझ से दबे लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूंगा। मुझसे मांगो, मैं तुम्हें दूंगा, बिना उलाहना किए तृप्त करूंगा, मुफ्त में दूंगा, बिना किसी काबिलियत के। प्रभु हमको सब कुछ बातों से नवाजते हैं, सब आशीषों से नवाजते हैं। मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, प्रभु के पास आएं, अपने आप को आज खाली करें, अपने विचारों को, अपनी निगाहों को प्रभु की निकटता में लाएं। कलवरी क्रूस पे प्रभु के उन हाथों में छीदे कीलों की ओर देखें, प्रभु के सर के उस कांटों के ताज को देखें, उस लहू पर जो प्रभु ने हम पर मोहर की है निगाह लगाएं। उनतालीस कोड़े जो प्रभु ने खाए हैं पिता, कि उस प्रेम के द्वारा जो हमसे प्रभु ने किया है, हम सब छुटकारा पाते हैं, हम उद्धार पाते हैं अपने प्रभु में होकर, प्रभु यीशु मसीह नासरी के नाम से। पिता परमेश्वर अपने बच्चों पर, हम सब पर दया करें और अपने जीवित वचन के द्वारा आज आप अपने बच्चों पर अपनी रिवील्ड will को पिता प्रकट करें कि वो जान सकें प्रभु कि ये संसार तो एक छलावा है, भुलावा है, इन सारे अगर को लेकर, इफ्स को लेकर हम जीते हैं और ये शैतान का सुंदर जाल होता है कि जो भी भुलावे में दुष्ट रखता है वो इसलिए कि प्रभु हम जीवन की रोटी और जीवन के जल को प्राप्त ना कर लें, परंतु आज हम उसकी हर एक युक्ति को, हर एक उस भरमाने वाली दुष्ट की युक्ति को काटते हैं प्रभु यीशु मसीह नासरी के नाम से। प्रभु आपके बच्चे अपनी आत्मिक आँखों की उस रोशनी को पाएँ, अपने मुख का प्रकाश आज आप हम सब पर चमकाएँ प्रभु। प्रभु यीशु मसीह नासरी के नाम से आज का ये लाइव सेशन प्रभु लाइफ चेंजिंग होने पाए, आई ओपनर होने पाए, हम सब के लिए बड़े बदलाव का कारण हो, आपके नए बल को प्राप्त करने का कारण हो। हम सबको उकाब के समान उड़ना सिखाएँ, तूफानी लहरों पे चलना सिखाएँ। प्रभु हमारा हाथ थाम के आप ले चले हमें। प्रभु परमेश्वर हम सब पर अपनी दया करें, अंधकार दूर हो, पाप गुनाह के बंधन टूट जाएँ, बुरी आदतों के बंधन टूट जाएँ, जनरेशनल कर्सेस टूट जाएँ। आज के वचन के निमित्त प्रभु अपने बच्चों पर रहम करें, दया करें। आज के लाइव सेशन को पवित्र आत्मा परमेश्वर आप जुम्बिश करें, अपना दुगना मसा से ब्लेस करें प्रभु अपने बेटे बेटियों को, उनके प्रियजनों को, उनके परिवारजनों को आशीषित करें प्रभु। अपनी शांति दे, अपने वचन से आसूदा करें, तृप्त करें प्रभु यीशु मसीह नासरी के नाम से। आमीन, आमीन, आमीन। पवित्र आत्मा परमेश्वर जी आपका स्वागत करते हैं आज के इस लाइव सेशन में। अपनी बुद्धि, अपनी समझ, अपने ज्ञान से भरे हमें। We welcome you Lord Holy Spirit, we welcome you Lord Holy Spirit. Thank you Master, thank you Lord Jesus. आमीन, आमीन। आज का जीवित वचन परमेश्वर के मार्ग को जानने के लिए है। एक नेचुरल सी बात से मैं शुरू करूंगी, उदाहरण के साथ, जिससे हमें समझने में आसान हो कि प्रभु क्या चाहते हैं, प्रभु की रिवील्ड will क्या है और उसको हम कैसे फॉलो करें। यदि हम देखते हैं, एक नेचुरल इंस्टिंक्ट्स है कि एक माँ घर में, परिवार में अपने बच्चों को पालती है और कभी आपने नोट किया होगा, जिस भी बहुत सी माएँ होती हैं, महिलाएँ होती हैं, बहुत से इंसेक्ट से डरती हैं, तो आप नोट करेंगे कि उनका बच्चा भी उस इंसेक्ट से डरता है, क्योंकि कभी छोटे में उसको वो एक मेमोरी मिली होती है, उसको वो एक सीन उसने देखा होता है अपने माँ को डरते हुए, तो वो इंसेक्ट से सेम रिएक्शन उस बच्चे का भी आप देखेंगे। कई बार मेरे साथ अभी ये मुझे प्रकाशन जो मिला वचन का, वो मेरे साथ हुआ ऐसा। अभी दो दिन पहले एक चींटा मेरे बेड पर आ गया टहलते टहलते, और वहाँ पर मैं, मेरी बेटी एकदम डर गई छोटी वाली, और वो मेरे से बोलने लगी, मम्मी ये क्या है, देखो कीड़ा कीड़ा। मैंने उसको ज़ोर से ऐसे करके उसको हटा दिया, वहाँ से रिमूव कर दिया। और मेरी बेटी ने उसे देखा, फिर मुझसे पूछा, ये काटता नहीं है? मैंने कहा नहीं, आप उसको ज़ोर से पकड़ेंगे, उसे मौका देंगे तब वो काटता है। रेनी सीज़न में काटता है, आप उसे दूर से फास्ट ऐसे करके उसे रिमूव करोगे, थर्स्ट करोगे तो वो नहीं काटेगा। और उसने मेरा स्टाइल देखा कि कैसे मैंने उसे बेड पर से रिमूव किया। थोड़ी देर बाद एक और चींटा आ जाता है और इन the same way मैं देख, मैं थोड़ा बिजी थी अपने कुछ स्टडी वर्क में, देखती हूँ कि वो उस चींटे को उसी स्टाइल में उसको रिमूव कर देती है। तो कहने का मतलब ये कि जैसे माता और पिता करते हैं, उनका बच्चा वैसे ही करता है। हालेलुया। हमारे माता पिता को हम जैसा करते हुए देखेंगे, हम भी वैसा ही करेंगे। और यदि हम माता पिता हैं तो रियली जिस इंसेक्ट से मैं डरती हूँ उससे मेरे बच्चे भी डरेंगे। This is but natural, this is but natural. क्योंकि वो देखते हैं कि उनके दिमाग में एक इम्पैक्ट पड़ता है, लर्निंग बाय डूइंग, और वो देखते हैं, उनको देखते ही उनको इम्पैक्ट पड़ता है कि इस चीज़ से ऐसे निपटा जाता है, इस चीज़ से ऐसे डरा जाता है। और इसीलिए बहुत से स्थानों में मनुष्य फेल होता है जब वो शैतान की युक्तियों से निपटना नहीं जानता है। और जब वो निपटना नहीं जानता है तो वो एक जनरेशनल कर्ज की तरह से जनरेशन टू जनरेशन उसी डीलिंग के साथ चलते चले जाते हैं, क्योंकि वो शैतान से डरते हैं। वो एक आत्मिक अंधापन डाल देता है और परख का आत्मा हमसे उस समय दूर हो जाता है। हम परख नहीं पाते हैं क्योंकि हम भूल जाते हैं कि हम किसके पुत्र हैं, हम किसकी पुत्रियां हैं। हम भूल जाते हैं कि प्रभु यीशु मसीह नासरी के नाम से, प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करने के द्वारा से हम अपने स्वर्गीय पिता के बेटे और बेटियां हैं। हालेलुया।
केवल एक क्वालिफिकेशन कि हमें अपने प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करना है, अपने प्रभु यीशु मसीह से प्रेम करना है। प्रियो, हम संसार में बहुत से लोगों से प्रेम करते हैं, वो बहुत कुछ हमारे लिए नहीं भी करते हैं तो भी हम करते हैं। हमारे प्रभु यीशु मसीह की उस कुर्बानी को तो हम कभी देखें, कभी विचार करें, कभी मनन करें, सोचें, कल्पना करें कि उनकी हथेली में वो बड़ी कीलें, वो भारी कीलें कैसे ठोंकी गई होंगी और उन्होंने हमारे लिए वो कीलों को भेदने दिया अपनी हथेलियों में, अपने पाँवों में। वो कांटों का ताज, वो सारा अपमान, कितना प्रेम किया है प्रभु ने हमसे। और जब उन्होंने मृत्यु पर जय पाई, तीसरे दिन वो मुर्दों में से जी उठे और आज वो अपने स्वर्गीय पिता के दाहिने हाथ बैठे हैं, जहाँ से वो मुर्दों और जीवितों का इंसाफ करने को आने वाले हैं। लेकिन जब वो स्वर्ग गए तो हमारे लिए एक सहायक उन्होंने दिया, अपना आत्मा उन्होंने हमें दिया। हमें उन्होंने असहाय नहीं छोड़ा, हमें उन्होंने असहाय नहीं छोड़ा, हमें एक सदैव के लिए एक हमें सहायक दिया कि हम तैयारी को पाएं, हम भूले नहीं कि हम किसकी संतान हैं, हम किसके वारिस हैं, हम स्वर्गीय स्थानों के वारिस हैं। प्रियो, हमारी क्वालिफिकेशन ये है, जैसे लिखा है यूहन्ना चौदह और उसके पंद्रहवें पद में कि यदि तुम मुझसे प्रेम रखते हो तो मेरी आज्ञाओं को मानोगे। मैं पिता से विनती करूंगा और वह तुम्हें एक और सहायक देगा कि वह सदा तुम्हारे साथ रहे, अर्थात सत्य का आत्मा, जिसे संसार ग्रहण नहीं कर सकता, क्योंकि वह उसे, वह ना उसे देखता है ना उसे जानता है। तुम उसे जानते हो क्योंकि वह तुम्हारे साथ रहता है और वह तुम में होगा। हालेलुया। तो हमको प्रभु से प्रेम करना है और वो प्रेम हम कैसे प्रूव करेंगे? प्रभु की आज्ञाओं को मान के। प्रभु की आज्ञाएं प्रियो बहुत कठिन नहीं है। जब हम प्रभु की आज्ञाएं मानेंगे, जब हम प्रभु से प्रेम करेंगे, तभी हम प्रभु की आज्ञाओं को मान सकेंगे। और हम उसकी संतान होने के लिए, वारिस होने के लिए जब बुलाए गए हैं, ठहराए गए हैं, प्रभु की निज प्रजा, पवित्र याजकों का समाज, वो प्रभु ने हमको ऑनर दिया है।
तो उसके लिए हमको अपने स्वर्गीय पिता को नहीं भूलना है कि स्वर्गीय पिता हमारे प्रभु यीशु मसीह नासरी के नाम से हमसे प्रेम करते हैं, हमसे बेहद प्रेम करते हैं और चाहते हैं कि हम बल पाएं, हम निराश ना हो, हम याद रखें वो बोलने के द्वारा से। जैसे हम देखते हैं कि हाँ, एक पिता के पुत्र को कैसे पहचाना जा सकता है जब पुत्र में पिता के काम होते हैं। यदि पुत्र पिता के जैसा काम ना करे तो वो नहीं लगता कि वो हमारे जैसे मैंने बताया अभी एक एग्जाम्पल कि जिन इंसेक्ट से माँ डरती है उन इंसेक्ट से बे, बेटियां भी डरने लगी, बच्चा भी डरने लगा। जिस इंसेक्ट को माँ ने डील करा, भगा दिया, उसको बच्चे ने भी भगा दिया। इसका मतलब है कि बच्चा अपने पिता से, अपनी माता से वो चीज़ें देखता है और सीखता है। आज यदि हम और आप प्रभु की संतान हैं तो हमारे पिता ने, प्रभु यीशु मसीह ने क्या किया? कलवरी क्रूस पर जान दे के शैतान को हराया, उसको पांव तले रौंद दिया और आपको और मुझको भी सांप और बिच्छुओं को रौंदने का अधिकार दिया। कलवरी क्रूस पे जान दे के अपने लहू की सामर्थ्य से हमको ऑथराइज किया, हमको सिखाया कि हम किस रीति से दुष्ट की हर एक युक्ति को काट सकते हैं। वो एक कीड़े के समान हम उसे हटा सकते हैं, उसकी हर एक झूठ को हटा सकते हैं, क्योंकि वो झूठ का पिता है, वो सत्य का पिता नहीं है, उसमें सत्य का आत्मा नहीं है। हम में और आप में सत्य का आत्मा है, क्योंकि हमारे प्रभु यीशु मसीह ने हमको वो सहायक दिया है जो हमारी सत्य के लिए अगुवाई करता है। तो हम अपने जीवन में निराश क्यों रहे, डरे क्यों रहे? कोई भी दुष्ट की युक्ति के आगे हम अशांत क्यों हो जाएं? कुछ नहीं है हमारे पास, कोई चीज की कमी है। वो दुष्ट हमसे पहले जानता है कि वो कौन सा बटन है जिससे वो हमारे, हमें हेडेक दे सकता है। उस बटन को उसे ना दबाने दें, उसमें पावर ना आने दें जिस बटन से आपको हेडेक होगा, क्योंकि वो जानता है कि किस रीति से वो आपकी शांति को छीन सकता है। आपके अंदर जो अनॉइंटिंग प्रभु का है, जो पवित्र तेल प्रभु ने आपकी कुप्पियों में भरा है विश्वास का, वो कैसे उसे सुखा सकता है। वो दिखाएगा उस क्राइसिस को, उस कमी को, वो जीवन में जो आपको लगता है कि है, क्योंकि प्रभु जानते हैं, हमारी हर एक ज़रूरत को जानते हैं, हमारी हर एक आवश्यकता को जानते हैं। वो जब चाहते हैं, जिसको चाहते हैं, तब उस चीज़ से, उस आशीष से नवाजते हैं। हमारे मांगे बिना वो हमें देने वाले, भरपूरी से देने वाले हमारे स्वर्गीय पिता हैं।
हम उनके पास आके रहें। अपनी समीपता में बस प्रभु हमें रखना चाहते हैं। हमें वो सब कुछ देने के लिए तैयार हैं। मती छः तैंतीस मती रचित सुसमाचार उसके सिक्स चैप्टर में थर्टी थ्री वर्स में लिखा है कि पहले तुम मेरे धर्म और मेरे राज्य की खोज करो तो सब वस्तुएँ तुम्हें मिल जाएँगी। और जब हम उसके धर्म, उसके राज्य की खोज में रहेंगे तो कोई भी दुष्ट हमको हेडेक नहीं दे पाएगा। क्योंकि वो जब आपको उकसाएगा कि अगर तुम्हारे पास ये होता, तुम्हारे पास अगर ये होता, तुम्हारे कमी ये है, इसको ऐसे प्राप्त कर लो। वो संसारिक लोभ लालच, वो सारी बातें वो दिखाएगा जो अब तक आप सोच रहे थे पाना अपनी लाइफ में। आपको लगेगा, अरे मैंने अभी तक ये नहीं किया, मेरी लाइफ में मैं इस चीज़ को फॉलो कर रहा हूँ मगर मुझे अभी तक ये नहीं मिला। प्रियो, मसीही जीवन एक ऐसा जीवन है जिसमें हर मौसम आएगा, तूफानी हवाएँ भी चलेंगी, लहरें भी उठेंगी, बारिशें भी आएँगी, लेकिन जब आप अपने प्रभु के उस अम्ब्रेला में होंगे, उस बोट में होंगे, तो ना तो आपकी नाव कभी डूबेगी, ना आपको कभी कोई बारिश भिगो पाएगी दुख की। क्योंकि कैसी भी परिस्थितियाँ क्यों ना हो, प्रभु आपको उकाब के समान तूफानी हवाओं से ऊपर उड़ाए ले चलेंगे। परिस्थितियाँ नीचे दिखेंगी, जो एक नीचे लेवल पर, संसारिक लेवल पर सोचते हैं, वो दुष्ट सोचेगा वो आपको हरा रहा है, वो आपको कष्ट दे रहा है, वो आपकी शांति को छीन रहा है, परंतु आप उकाब के समान बिना अपने विंग्स को फड़फड़ाए उस तेज हवा का आनंद ले रहे होंगे। हालेलुया। और ऐसी परिस्थिति में जब दुष्ट आपको अशांत करना चाहेगा, जब दुष्ट आपको आपकी बीमारी का हाल दिखाएगा, जब दुष्ट आपको अपनी परिस्थितियों को दिखाएगा, उन परिस्थितियों को जो अब तक नहीं बदली हैं, और आप उससे विचलित नहीं होंगे, परंतु अपने मन में कहेंगे प्रभु की योजना में शामिल है। This is the plan of God, I am in the plan of God, and all these surroundings and the things are in the plan of God. सब बातें मिलके मेरे लिए भलाई को उत्पन्न करेंगी, रोमियो आठ अट्ठाईस के निमित्त। तो वो दुष्ट को हेडेक होगा और वो भाग जाएगा वहां से। वो सिर्फ हमको उकसा सकता है, वो हमको प्रलोभनों में डाल सकता है, वो हमारा हाथ पकड़ के हमको कहीं नहीं ले जा सकता। This is our free will कि हम किसके ताकत को अपने अंदर आने देते हैं, सत्य को या झूठ को। यह हमारे ऊपर है। हम किस विचार को लेकर किस विचार रूपी नाव में बैठकर अपने इस भव सागर में, जो बहुत सारे चैलेंजेस और लह, लहरों में, दुखों के, तूफानों के, चैलेंजेस के, चेतौनियों के, उस लहर में से होकर हमें पार ले जाएगा। एवरी मॉर्निंग जब हम उठें, एक धार्मिक व्यक्ति, एक प्रभु को खोजने वाला व्यक्ति जब सुबह आंख खोलता है, आंख खोलते ही उसको सबसे पहले उसके दिमाग को दुष्ट ग्रैब करना चाहता है, क्योंकि this is the battle field, our mind is the battle field of the devil. उस झूठ के पिता यानी दुष्ट का, उस शैतान का बैटल फील्ड, युद्ध का मैदान हमारा मस्तिष्क है। और आप इस चीज़ को जज करिएगा, रियलाइज करिएगा, आप नोट करिएगा कि जब आप सुबह उठते हैं, उठते के साथ ही आपके दिमाग में फर्स्ट थॉट क्या आता है। It will decide on which path you are walking. आपने कौन सा मार्ग ले रखा है, आपने कौन सा मार्ग ले रखा है। Thank you Lord Holy Spirit, thank you Jesus, thank you Lord heavenly Father. क्योंकि वो निश्चित करेगा कि दिन भर में आपकी शांति बढ़ेगी या अशांति बढ़ेगी, आपका दर्द बढ़ेगा या आपका आनंद बढ़ेगा। हमको प्रभु में जीना है। That's it, this is the final word. उसके लिए हमें ना लेफ्ट जाना है ना राइट जाना है, स्ट्रेट जाना है। और वो प्रभु का विचार आपको सुबह उठ के आप नोट करिएगा आपकी बार। आपके दिमाग में यदि संसार का कोई एक थॉट रात को सोने से पहले आप जिस थॉट को लेते हुए, जिस चिंता को लेते हुए सो गए हैं, हो सकता है वहीं से वो एपिसोड शुरू होता है, वहीं से वो एपिसोड शुरू होता है विद लॉट्स ऑफ नेगेटिविटीज। और बहुत से नकारात्मक विचार उस समय आपको, अगर आप सोते टाइम तक 50% नेगेटिव थॉट्स में सोए हैं तो वो सुबह होते होते 100% उसी में और इजाफा करते हुए शैतान आपको और दबाता है। तो कोशिश करें कि रात को सोने से पहले प्रभु के पास आएं और प्रभु से प्रार्थना करें, प्रार्थना करें, घुटनों पे आके प्रभु के साथ संगति करें, सहभागिता करें। प्रभु चाहते हैं आपके साथ फेलोशिप करना। निरंतर प्रार्थना में लगे रहें, निरंतर प्रार्थनाओं में लगे रहें। वचन में लिखा है कि अपनी प्रार्थना को ना रोकें।
अगर हमारे पास समय नहीं है तो लेकिन सोने से पहले जब हम आंख बंद करते हैं, उससे पहले चाहे एक मिनट हो या दो मिनट हो, आप ईश्वर प्रभु यीशु मसीह का नाम लें, परम पिता परमेश्वर का नाम लें, उनके प्रेम को देखें, उस कलवरी क्रूस पर अपनी निगाह को लगाएं और बोलें कि प्रभु आप मुझसे बहुत प्रेम करते हैं, मैं जानता हूँ, मेरी ये परिस्थिति, मैं ये बोझ अपना आपके हाथ में सौंपता हूँ। और प्रभु आपको मीठी नींद देंगे, स्वस्थ सुबह देंगे। रात भर पाक फरिश्ते, पवित्र दूत, स्वर्गदूत आपकी निगहबानी करेंगे। आपको चिंता नहीं करनी होगी किसी बात की फिर। और सुबह जब आपकी आंख खुलेगी, जो पहला थॉट आएगा वो प्रभु की आवाज़ होगी कि मैं तेरे संग हूँ, मत डर, मैं तेरा परमेश्वर हूँ, इधर उधर मत ताक, मैंने संसार को जीत लिया है। Hallelujah, thank you Lord Jesus, hallelujah. तब आप उस मार्ग को ले पाएंगे जो प्रभु यीशु मसीह है। जब प्रभु ने कहा मैं जाता हूं, तुम्हारे लिए जगह तैयार करता हूं, तो थोमा कहता है मैं तो नहीं जानता कि प्रभु तू कहाँ जाता है, तो वो मार्ग कौन सा है हमें बता दे। प्रभु ने क्या उत्तर दिया? रोमियो चौदह में लिखा है, मार्ग, सत्य और जीवन मैं ही हूं। सत्य प्रभु यीशु मसीह है, मार्ग प्रभु यीशु मसीह है और जीवन भी प्रभु यीशु मसीह है। प्रभु यीशु मसीह को पाना, मार्ग को पाना है, सत्य को पाना है और जीवन को पाना है। और उस मार्ग को जब हम प्राप्त कर लेते हैं प्रियो, तो हम उस जीवन को पाते हैं जो डगमगाता नहीं है, और उस सत्य को प्राप्त करते हैं जिसके आगे दुष्ट का झूठ ठहर नहीं सकता। जब वो आपको दिखाएगा कि तुम्हारी परिस्थिति शारीरिक अवस्था में दुर्बल है, तुम अभी तक अपनी बीमारियों से पीछा नहीं छुड़ा पाए हो, तुम्हारी सराउंडिंग्स अभी तक ऐसी हैं, तुम कब से प्रार्थना कर रहे हो मगर तुम्हारे जीवन में कुछ बदलाव नहीं हुआ है, तब आप बोलेंगे उस वचन को, मार्ग, सत्य और जीवन मेरा प्रभु यीशु मसीह है, और मैं सत्य के मार्ग पर हूँ, मैं जीवन के मार्ग पर हूँ और मैं प्रभु यीशु मसीह को प्राप्त कर चुका हूँ। वही द्वार है पिता तक पहुँचने का, हम उसकी संतान हैं। तो जैसे प्रभु यीशु मसीह ने घुड़का शैतान को जब भगाया, जब वो हमको मार्ग से हटाने को आए, हमारे उद्देश्य से हिलाने को आए, उसे डांटना है।
जैसे जब क्रूस पर जाने से पहले उन्होंने अपने चेलों को बताया तो उनका प्रिय चेला उनसे कहने लगा कि हे प्रभु, तू यहाँ से चला जा ताकि कोई तेरे को ढूंढ ना पाए, और जब ये समस्या हट जाए तब आ जाना। उसने कहा, हे शैतान, दूर हो मेरे पास से, जबकि वो उसका प्रिय चेला था। तभी हम भी जानते हैं कि हमारे पास जब वो प्रभु यीशु मसीह को उनके प्रिय चेले के द्वारा से उनके मार्ग से भटकाने को आता है, तो आप और हम क्या हैं? वो हमको भी हमारे मार्ग से, हमारे सत्य से, हमारे परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह से हमें अलग करने को प्रति समय, प्रति घंटा, प्रति moment, every moment he is ready to watch us, he is always watching us कि कौन सा ऐसा कमज़ोर पार्ट हमारी लाइफ का ऐसा हो, कड़ी आए और वो आके उसी थॉट से हमको वीक कर दे। मगर हर एक वीक, वीक थॉट पर प्रभु आपको आज बल देंगे, आप उसको ओवरकम कर सकेंगे, उस डर के ऊपर आप जय हासिल करेंगे। वो जैसे इस चींटे को ऐसे एक माँ हटा देती है तो उसका बच्चा भी हटा देता है। हम और आप भी हमारे प्रभु यीशु मसीह जो हमारी माता हैं, जो हमारे पिता हैं, वो उस शैतान को हरा सकते हैं, तो हम और आप भी हरा सकते हैं अपने प्रभु यीशु मसीह के सामर्थी नाम के द्वारा, वो सत्य के आत्मा के द्वारा जो प्रभु में हमारी अगुवाई करता है। जैसे वचन में लिखा है, मैं आपके सामने वचन पढ़ती हूँ, ये आपके लिए बलशाली वचन है, सामर्थी वचन है, इसको आप ग्रहण करें और बल पाएं और पिता के वो पुत्र बने, वो पुत्रियां बने कि दुष्ट आपको डरा ना सके, हिला ना सके और डिगा ना सके। यूहन्ना रचित सुसमाचार उसका चौदहवां अध्याय उसका आठवां पद, फिलिप्पुस ने उससे कहा, हे प्रभु, हे प्रभु, पिता को हमें दिखा दे, पिता को हमें दिखा दे। एक समय था इज़राइला इज़राइलाइट्स जब उस जंगल में थे, मूसा उनकी अगुवाई करता था और वो मूसा से जलने लगे और वो कहते हैं कि क्या आर you very special कि तुम ही पिता से, परमेश्वर से बात कर सकते हो, वो तुम्हें गाइडलाइंस देते हैं, फिर तुम हमें प्रोवाइड करते हो। We don't need any mediator, we want to talk to heavenly father directly. हम उस क्रिएटर से, एलोहीम से डायरेक्ट मिलना चाहते हैं। और हम देखते हैं कि वो उसकी सामर्थ्य को सह ना सके, वो डर गए, कांप गए, उस भयभीत हो गए, उस गर्जन से, उस आवाज से, उस रोशनी से। और उन्होंने मूसा से कहा, हम मर जाएँगे, तो परमेश्वर से प्रार्थना कर, विनती कर हमारी ओर से कि वो तुझसे बात करे और तू हमें उनकी इच्छा को रिवील कर, बता।
हम नहीं सह सकते, हम नहीं देख सकते उनकी उस पवित्र सामर्थ्य प्रगटीकरण को। वाचा का संदूक को हम देखते हैं कि जब लोगों ने छुआ किसी भी रीति से और वो मर गए, विपत्तियाँ आई, वो मर गए। लेकिन आज प्रभु यीशु मसीह वो हमारे दयालु प्रेमी पिता, हमसे प्रेम करने वाले, हमारे मित्र, हमारे हमको ये अधिकार देते हैं कि आज उस वचन को हम ग्रहण करते हैं और अपने पिता को हम मिल सकते हैं। हालेलुया। क्योंकि जिसने पुत्र को देखा है उसने पिता को देखा है, जिसने पुत्र को देखा उसने पिता को देखा है। यहाँ पर फिलिप्पुस एक इनोसेंट सा सवाल करता है और कहता है कि हे प्रभु, पिता को हमें दिखा दे, यही हमारे लिए बहुत है। यीशु ने उससे कहा, हे फिलिप्पुस, मैं इतने दिन तुम्हारे साथ हूँ, इतने दिन से तुम्हारे साथ हूँ, और क्या तुम, क्या तू मुझे नहीं जानता? इतने दिन से मैं तुम्हारे साथ हूँ, क्या तुम मुझे नहीं जानते? जीवित वचन प्रभु ने अपना हमको और आपको दे रखा है। अब भी हम प्रभु को नहीं जानते। हम आज भी फिलिप्पुस की तरह पूछते हैं कि प्रभु तू किस मार्ग से आता है, किस मार्ग को जाता है, हमें दिखा दे, हमें पिता से मिला दे, हम नहीं जानते। हम क्यों नहीं जानते? वो हमारे जीवन में बड़े-बड़े चिन्ह और चमत्कार करता है। पवित्र आत्मा परमेश्वर हमें आत्मिक अनुभव देते हैं। वो हमें इस वचन को समझने की सामर्थ्य देते हैं, बल देते हैं। वो हमारी आत्मिक आँखों को खोल देते हैं। वो हमारे बैरी को हम पर प्रबल नहीं होने देते। वो जो झूठ का पिता है, संसार का सरदार है, वो संसार का हाकिम है, वो हम पर कभी सबल नहीं हो पाता। वो एक निर्बल होके, वो एक शैतान, वो एक डिफीटेड फो बन के हारे हुए दुश्मन की तरह से वो दौड़ जाता है हमारे, क्योंकि हमारे साथ प्रभु का आत्मा, सत्य का आत्मा रहता है। पाक फरिश्ते प्रभु हमारी ओर खैमजंद रखते हैं। ना तो दिन को धूप से, न रात को चांदनी से प्रभु हमें कुछ हानि होने देते हैं। और फिर भी हम पूछते हैं कि हम प्रभु को हम, हम, हमें दिखा दें, क्या हम नहीं देख सकते? जो ये सांस हम ले रहे हैं, जो रोशनी प्रभु हमें दे रहे हैं सारे संसार को, सारे विश्व को, ये प्रभु की दया है। एक वो दिन आएगा अंधकार से भरा हुआ, वो अन-, अनंत काल की रात्रि आने वाली है, जिस रात में कोई कुछ ना कर सकेगा, किसी की कोई युक्ति काम ना आएगी।
ये समय है जिस प्रभु को हम देखते हैं, जानते हैं, प्रभु का मुख का प्रकाश नित्य हम पर पड़ता है, लेकिन हम उसे क्यों नहीं देख पाते? जैसे वचन में लिखा है, यदि हम संसारिक रीति से हैं तो हम सत्य के आत्मा को नहीं देख पाएँगे, हम प्रभु के उस मुख के प्रकाश को नहीं ग्रहण कर पाएँगे, प्रभु के उस रूप को, दिव्य रूप को हम नहीं अपने जीवन में प्रकट होने दे पाएँगे। प्रभु ने हमारे इस जीवन के द्वारा से अपने उस रिजरेक्शन को प्रकट करा है। जब हम उसकी मृत्यु को अपनी इस देह में लिए फिरते हैं, प्रतिदिन अपनी क्रूस उठाते हैं, तो हम कह सकते हैं कि हमने प्रभु को देखा है और सत्य का आत्मा हमारी अगुवाई करेगा। जब संसार से हम दूर होंगे, संसारिक अवस्था से हम दूर होंगे, क्योंकि लिखा है वचन में यूहन्ना चौदह और उसके सत्रह पद में मैं पढ़ रही हूँ, अर्थात सत्य का आत्मा जिसे संसार ग्रहण नहीं कर सकता, क्योंकि वह ना उसे देखता है ना उसे जानता है, ना उसे देखता है ना उसे जानता है। सत्य का आत्मा को संसार नहीं देख सकता प्रियो, संसार उसे नहीं जान सकता। संसार यदि मुझमें और आप में आज संसार है, तो प्रति भोर जब हम उठेंगे तो संसारिक थॉट्स, वर्ल्डली थॉट्स हमें घेरे होंगे। और यदि हम चाहते हैं कि हम प्रभु के धर्मी जन बने, हम उस तैयारी में हैं कि जब प्रभु का आगमन हो तो हम बादलों पर उठा लिए जाएँ। No matter we are alive और डेड बाय that time, ये मृत्यु वो मृत्यु नहीं है, ये मृत्यु केवल एक सोना मात्र है। जो धरती में सोए होंगे वो पहले उठाए जाएँगे, उनका भी न्याय होगा। और जो प्रभु में सोएँगे वो जब प्रभु का वो गुप्त आगमन होगा बादलों पर, वो पहले उठाए जाएँगे। तो कोई निराश ना हो कि हम कौन सा तब तक जिंदा रहने वाले हैं, मगर वो मृत्यु, ये मृत्यु वो मृत्यु नहीं है। वो अनंत काल की मृत्यु वो मृत्यु है जहां पर दांतों का पीसना और चीखना चिल्लाना है। और उससे बचने के लिए प्रभु ने आज आपको और मुझको मौका दिया है कि हम लोगों को तैयारी दें, खुद ही तैयार ना हो परंतु औरों को भी तैयार दे, तैयारी दें कि वो अपनी सांसारिक अवस्था को पहचाने और आत्मिक अवस्था में आ जाएं। और उसकी पहली पहचान यही है कि जब हम आत्मिक अवस्था में आना चाहते हैं, अपने पुराने मनुष्यत्व को उतार के नए मनुष्यत्व को पहन लेना चाहते हैं, तो प्रतिभोर जब हम उठें और दुष्ट हमें घेरना चाहे अपने उन झूठ के विचारों से, तो हम उसको झिड़क दें, डांट सकें, खदेड़ सकें, उसके सर को कुचल सकें, उन झूठे विचारों से अपने को अलग कर सकें। जैसे हमारे प्रभु यीशु मसीह ने उसको घुड़का, उसे हराया और मृत्यु के डंक को तोड़ दिया, संसार पर जय पाई है हमारे, और उसके द्वारा से हम और आप कॉन्कर्ड हैं, हम जीते हुए हैं, जय पाए हुए हैं, मोर देन कॉन्करर्स हैं, जयवंत से बढ़कर हैं। तो हम किसी बात की चिंता ना करें। सुबह उठते ही इन वचनों को प्रोक्लेम करें। जब वो चिंता डाले, प्रश्न डाले आपके आगे एक प्रॉब्लम क्रिएटर की तरह से, प्रॉब्लम्स के लिए आपसे पूछे कि अब तेरे पास ये समस्या है, इसका क्या निदान है, तेरे पास कोई इसका निवारण नहीं है, तो बोलिए दूसरा कुरिन्थियों चौथा अध्याय आठवें पद के निमित्त, मैं निरुपाय तो हूं परंतु निराश नहीं हूं, क्योंकि मैं प्रभु की मृत्यु को अपनी इस देह में लिए फिरता हूं। प्रेरित पौलुस की तरह से प्रभु की उस महिमा में आप आएंगे, प्रभु के पुत्र के द्वारा से हम उस महिमा को प्राप्त करेंगे, प्रभु यीशु मसीह नासरी के द्वारा से। और लिखा है यहाँ पर, फिलिप्पुस ने कहा कि तू किधर से आता है। यहाँ पर लिखा है, हे फिलिप्पुस, मैं इतने दिन से तुम्हारे साथ हूँ और क्या तू मुझे नहीं जानता? जिसने मुझे देखा है उसने पिता को देखा है, जिसने पुत्र को देखा है उसने पिता को देखा है। तू क्यों कहता है कि पिता को हमें दिखा? क्या तू विश्वास नहीं करता कि मैं पिता में हूँ और पिता मुझ में है? हालेलुया। ये बातें जो मैं तुमसे कहता हूँ अपनी ओर से नहीं कहता, परंतु पिता मुझ में रहकर अपने काम करता है। पुत्र में पिता काम करता है। मेरा विश्वास करो कि मैं पिता में हूँ और पिता मुझ में है, नहीं तो कामों ही के कारण मेरा विश्वास करो, नहीं तो कामों ही के कारण मेरा विश्वास करो, क्योंकि जो कार्य प्रभु यीशु मसीह ने किया वो कोई नहीं कर सकता, कोई मनुष्य नहीं कर सकता, कोई भी शक्ति नहीं कर सकती इस संसार की, कोई नहीं कर सकता। अपनों के लिए कोई उंगली भी नहीं कटा सकता। मगर हमारे प्रभु यीशु मसीह ने, जब हम पापी ही थे, जब हम पाप की अवस्था में थे, ओ प्रभु यीशु मसीह ने कलवरी क्रूस पे हमारे लिए जान दी, और उसके कोड़े खाने से हम चंगे हुए। वो अपमान उसने जो सहा, वो कोई सगा माता और पिता अपने बच्चे के लिए नहीं कर सकता, कोई संसार का इंसान किसी के लिए नहीं कर सकता, कोई मित्र नहीं कर सकता, कोई मनुष्य नहीं कर सकता। सिर्फ वो प्रभु यीशु मसीह ने किया। क्यों किया? क्योंकि वो पिता की सामर्थ, पिता की योजना को पूरा करने के लिए कुंवारी मरियम से के द्वारा से पवित्र आत्मा से मुजस्सिम होकर कुंवारी मरियम से पैदा हुए थे और उस परीक्षा में से होकर वो जय पाकर हमारे और आपके लिए जयवंत से बढ़कर हमें बनाने के लिए कलवरी क्रूस पे चढ़ गए, मृत्यु के उस तह तक गए और वहां से वो तीसरे दिन जयवंत से बढ़कर होकर उस पत्थर को उन्होंने हटा दिया, उस रुकावट को उन्होंने हटा दिया, उस ब्लॉकिंग स्टोन को उन्होंने हटा दिया जो मृत्यु का डंग था, जो पाप का डंग था। जानेंगे उस सत्य के आत्मा को आज, उसके पुनरुत्थान को हम प्राप्त करें। आज उसका पुनरुत्थान ही हमारा जीवन है। नया जन्म प्राप्त करना हमारा उद्देश्य है, क्योंकि जब तक हम नए सिरे से ना जन्मे हम में सत्य का आत्मा नहीं रह सकता। पुराने मनुष्यत्व को उतारते जाएं, नए मनुष्यत्व को प्राप्त करते जाएं, और उसके लिए आपके और मेरे लिए है पहला थिस्सलुनीकियों पांचवां अध्याय नवें पद से आठवें पद से, पर हम जो दिन के हैं विश्वास और प्रेम की झिलम पहनकर और उद्धार की आशा का टोप पहनकर सावधान रहें, क्योंकि परमेश्वर के ने हमें क्रोध के लिए नहीं परंतु इसलिए ठहराया है कि हम अपने प्रभु यीशु मसीह के द्वारा उद्धार प्राप्त करें। वह हमारे लिए इस कारण मरा कि हम चाहे जागते हों चाहे सोते हों, चाहे हम धरती में सोए होते हों उस समय, चाहे हम जागते हों, सब मिलकर उसी के साथ जिए, सब मिलकर उसी के साथ जिए। हालेलुया। इस कारण एक दूसरे को शांति दो और एक दूसरे को की उन्नति का कारण बनो, जैसा तुम करते भी हो। Hallelujah. So my dear holy saints, in the mighty name of our Savior Lord Jesus Christ, be blessed. प्रभु के पवित्र लोगों, आप सब प्रभु में आशीषित हों। आप प्रभु में आशीषित हैं, प्रभु के आशीषित लोग हैं जो प्रभु को खोजते हैं, प्रभु में एक दूसरे को बढ़ाते हैं, उन्नति का कारण बनते हैं। जैसे लिखा है, हाँ, इस कारण एक दूसरे को शांति दो और एक दूसरे की उन्नति का कारण बनो और एक दूसरे की उन्नति का कारण बनो। तो हम आज प्रभु का वो समाज है, पवित्र लोगों का वो समाज, हम एक दूसरे की उन्नति का कारण बने, एक दूसरे को शांति दें। एक इन्हीं वचनों के द्वारा से लिखा है, जैसे विश्वास और प्रेम की झिलम पहनकर, जब प्रियो हम प्रभु के विश्वास और प्रेम की झिलम पहनकर सोएंगे और जब उठेंगे तो वो दुष्ट हमको किसी के खिलाफ भरमाने नहीं पाएगा, किसी के लिए हमारे अंदर ईर्ष्या जलन डहा नहीं डालने पाएगा, हमारे अंदर कोई क्रोध नहीं आएगा, क्योंकि क्रोध दुष्ट का स्वभाव है। और क्रोध में हर एक प्रभु की अनॉइंटिंग को हम नहीं ठहरते देख सकते। जहां क्रोध है वहां सत्य का आत्मा नहीं है, वहां अनॉइंटिंग नहीं ठहरने पाती, वहां प्रभु का अभिषेक, प्रभु का अनुग्रह नहीं रह पाता है। तो क्रोध से, क्रोध के डालने वाले कारणों से और मुद्दों से और दुष्ट की युक्तियों से खड़े रहने के लिए हमें विश्वास और प्रेम की झिलम पहननी होगी। जैसे लिखा है वचन में, पहला थिस्सलुनीकियों और उसका आठवें पद में लिखा है, और लिखा है कि विश्वास और प्रेम की झिलम पहन कर और उद्धार की आशा का टोप पहनकर, एक उद्धार की आशा का कि हमारा सल्वेशन होगा, उद्धार की आशा रखें, निराश ना हो। ये ना सोचें कि मेरे अंदर कोई सामर्थ्य नहीं, मेरे अंदर कोई बल नहीं, मैं तो प्रभु में आगे बढ़ते ही नहीं दिख पा रहा हूँ, मेरे अंदर प्रभु का कोई कार्य नहीं। ये सब निराशा वाले वर्ड्स हैं। प्रभु में आशा रखें, उद्धार के टोप, उद्धार की आशा का टोप पहनकर, वो हेलमेट आपके अंदर उस होप के लिए हो, सल्वेशन का। क्योंकि अगर हम आशा नहीं रखेंगे प्रियो, तो हम कलवरी क्रूस की उस कुर्बानी को भी विश्वास नहीं कर पाएंगे। हम आंखें लगाएं प्रभु की कलवरी क्रूस पर और आशा रखें कि वो प्रभु की कलवरी क्रूस पे दी कुर्बानी से, उनके लहू के सामर्थ्य के द्वारा से हमने बल पाया है। हम आशा रखेंगे नए जीवन में जाने की, नया बल पाने की और प्रभु में पुनरुत्थान की उस सामर्थ्य को पाने की। हालेलुया। आइए प्रार्थना करें। Thank you Lord Holy Spirit, thank you Lord Holy Spirit for your counseling, for your guidance, for your help, for your power, for taking everything in your kind control. Lord Holy Spirit, we thank you, Lord Holy Spirit. Thank you, Lord Holy Spirit. In the mighty name of our Savior, Lord Jesus Christ. Thank you for this blessed time.
for your living word, for our daily bread. Thank you, Lord. Thank you, Master. पिता परमेश्वर, इस सुंदर वचन के लिए, बड़ी सामर्थ के लिए प्रभु आपको धन्यवाद देते हैं, धन्यवाद देते हैं पिता, और विनती प्रार्थना निवेदन करते हैं पिता परमेश्वर, प्रभु यीशु मसीह नासरी के नाम से प्रभु आपके बच्चे जो भूखे और प्यासे आ, आए प्रभु, आज वो तृप्त हुए हों, आपका बल पाए हैं, आप में आशा रखे हैं और आपके विश्वास की, आपके प्रेम की वो झिलम पहने हैं कि वो झूठ का पिता इन्हें भरमाएगा नहीं, अब अशांत नहीं करेगा, कमजोर नहीं करेगा। कोई हाइपरटेंशन, कोई डिजीज, कोई सिकनेस, कोई वीकनेस इनको ग्रैब नहीं करेगी। अब इनके घर पर, इनके ठिकाने पर प्रभु आपका कंट्रोल है। अब से आपके पाक फरिश्ते वहां खेमा जंद हैं प्रभु। हर एक बीमारी को हम झिड़कते हैं, डांटते हैं, निकल जाएं उनके खेमे से, उनके घरों से, उनके जीवनों से। हर एक आत्मिक और शारीरिक दुर्बलता प्रभु यीशु मसीह नासरी के नाम से दूर हो जाए, निकल जाए। प्रभु आपके बच्चे नया बल पाए, उकाब के समान उड़े, दौड़े और श्रमित ना हो, चले और थकित ना हो। यशायाह 40:31 वर्स के निमित्त ब्लेस करें प्रभु अपने बच्चों को। वो आपको जानना चाहते हैं, आपसे प्रेम करते हैं प्रभु, वो आपके प्रेम को जानना चाहते हैं प्रभु। जिसने आपको देखा, हमारे प्रभु यीशु मसीह हमारे उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह नासरी, जिसने आपको देखा है उसने पिता को देखा है। प्रभु आपका पवित्र आत्मा, आपका सत्य का आत्मा हमारी अगुवाई करता है। हमें अपना वो पवित्र स्पर्श हमारे सेंसेस में आता है और हम जयवंत से बढ़कर बन जाते हैं, नई सृष्टि बन जाते हैं। फिर हम रुकते नहीं हैं, दुष्ट की किसी युक्ति के आगे हम नहीं ठहर सकते। हम उस दौड़ को दौड़ते हैं निशाने की ओर कि इनाम पाएं। कोई भरमाने वाली शक्ति अब भरमा नहीं सकती जो सत्य का आत्मा अगुवाई आपकी कर रहा है आज। आप सोएंगे प्रभु के विचारों में, आप उठेंगे प्रभु के सामर्थी विचारों के साथ, सामर्थी वचन के द्वारा से। वो प्रोफेटिक वर्ड, वो रिवील्ड will आपकी, आपको बल देगी नया। प्रभु का आत्मा, सत्य का आत्मा आपकी अगुवाई करेगा और आप आनंदित रहेंगे प्रभु के विश्वास में, आशा में, प्रेम में बल पाएँगे। Be blessed in the mighty name of our Saviour Lord Jesus Christ. प्रभु इस सुंदर संगति के लिए धन्यवाद। प्रभु आपने हम मनुष्यों से इतना प्रेम किया है, आपके इस प्रेम के लिए धन्यवाद करते हैं प्रभु, धन्यवाद करते हैं प्रभु। हम सब मिल के आपकी उस आत्मिक देह को उन्नति होने के लिए प्रभु कारण बने। आपने हमें बुलाया है, चुना है, हम ठीक ठीक रीति से अपने कामों को करें ताकि पुराने मनुष्यत्व को उतारते जाएँ, नए मनुष्यत्व को पहनते जाएँ, नया बल पाएँ प्रभु, आपकी अगुवाई पाएँ, आपकी आवाज़ को सुने आपके बच्चे। आप हमारे स्वर्गीय पिता हैं और जो पिता करता है वो पुत्र कर सकता है, जो पिता करता है उसकी पुत्री कर सकती है। प्रभु दुष्ट की हर एक युक्ति को हम नेस्त तो नाबूद करते हैं, हमारे घरों से, हमारे जीवनों से, हमारे फाइनेंसेस से, हमारे इन्फ्लुएंस से, हमारे हर एक उस बात से जिसके द्वारा दुष्ट हमें कमजोर बनाना चाहता है, हमारी कलीसियाओं से, हमारे शहरों से, हमारे स्टेट से, हमारे देश से दुष्ट की हर एक युक्ति नेस्त नाबूद हो। प्रभु आपका सत्य का आत्मा अगुवाई करे सबकी, आपका शांति भरा हाथ हम सब पर हो प्रभु, सारे विश्व पे हो, आपका अनुग्रह हो प्रभु, सबको रिफ्रेश करें, अपना अगुवाई दें प्रभु, दया करें सब पर। ये मौका है प्रभु, ये ग्रेस पीरियड है, ये अनुग्रह का समय है प्रभु। आपके धार्मिकता के वस्त्रों को सब ग्रहण करें, अंधकार दूर हो जाए प्रभु। शहर शहर में, हम सब के शहरों में प्रभु आपका अनुग्रह कार्य करे, आपकी अनॉइंटिंग, आपका दुगना मसा सबके ऊपर आए, आत्मिक आँखें खुलें प्रभु, बच्चे आपको अपने पिता को पहचाने, अपने पिता की आवाज़ को सुनना सीखें, आपके विचारों में, आपके आशीषों में, आपके मार्गों में चलना सीखें प्रभु। सत्य आप हैं, मार्ग आप हैं, जीवन आप हैं, द्वार आप हैं, जीवन की रोटी आप हैं, जीवन का जल आप हैं। भरपूरी दें प्रभु अपनी, भरपूरी दें अपनी, यीशु मसीह नासरी के नाम से, हमारे उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह नासरी के नाम से। आमीन, आमीन, आमीन। Thank you, Lord Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Master. We love you, Lord. Praise the Lord. Again, have a very blessed night. God bless you. आज रात प्रभु की वाणी आप सुने और प्रभु का शांति आपको मिले, सत्य आप ग्रहण कर सकें। और जहाँ सत्य है प्रभु की भरपूरी वहाँ है, प्रभु का आनंद वहाँ है। Be blessed in Jesus name.